तो मध्य प्रदेश में लोकसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, लेकिन चुनाव से पहले महाकाल की नगरी उज्जैन में इन्वेस्टर समिट हुई है और ये पहली ऐसी इन्वेस्टर समिट है जो क्षेत्रीय आधार पर हुई, क्षेत्रीय कॉन्क्लेव हुआ। लेकिन हम तो बात राजनीति भी करते हैं, चुनाव की भी करते हैं, क्योंकि ये वो युवा चेहरे हैं। आप देखिएगा, ये तमाम सारे युवा चेहरे मेरे साथ इस वक्त खड़े हैं जो देश का भविष्य है, मध्य प्रदेश का भविष्य है और अगली सरकार का भविष्य भी इन्हीं के हाथों में है। आखिर ये किसकी सरकार बनाने जा रहे हैं? आप देखिए, बहुत सारे युवा मेरे साथ हैं इस वक्त, सभी से हम बात करेंगे और समझेंगे। ये चुनावी जायका इसको कह लीजिए, बहस गर्म कह लीजिए, लेकिन ये वो बच्चे हैं जो तय करने वाले हैं कि आखिर किसको देश का प्रधानमंत्री बनाएंगे। और इस समय तो राहुल गांधी भी अपनी एक नई यात्रा पर निकले, न्याय यात्रा पर, वो भी मध्य प्रदेश में है। बाकी तमाम सारे युवा इन्वेस्टर समिट भी चल रही है। बहुत बातें हुई अभी, क्या उम्मीदें हैं इस समिट से और किसकी सरकार अगली देखेंगे आप लोग?
सरकार तो बीजेपी की आनी चाहिए। समिट से बहुत सारा हमें लाभ हुआ है, हमें नए नए इंडस्ट्रियलिस्ट से कनेक्ट करने का मौका मिला है।
और लोकसभा में आप लोग क्या देख रहे हैं, किसकी सरकार बनाएंगे इस बार?
मोदी सरकार हमेशा की तरह, क्योंकि मोदी है तो गारंटी है।
मोदी है तो गारंटी है, बाकी कोई गारंटी नहीं दे सकता।
उन्होंने जो काम किया है उसके हिसाब से तो यही है ना कि मतलब वो अपने वादे कम से कम पूरा करते हैं।
तो वादे आप लोग को क्या उम्मीद है, किसकी सरकार बनाएंगे?
मोदी सरकार ही।
मोदी है तो मुमकिन है।
मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो मुमकिन है।
क्या लगता है ऐसा क्यों कहते हैं कि मोदी है तो
जैसे अभी आप देख रहे हो इन्वेस्टर समिट भी हुई है, मोहन यादव जी ने भी जो करा है और बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली है कि कैसे वेस्ट को इन्वेस्टर समिट ने वेस्ट को भी यूज़ करके टी शर्ट्स और टाइल्स यूज़ करी है, तो वो कितने इन्वायरमेंट के लिए भी अच्छा है और सब चीज़ के लिए भी अच्छा है।
नहीं? लेकिन इस समय तो राहुल गांधी भी है मध्य प्रदेश में, मोदी भी है, तो राहुल और मोदी में क्या फर्क देखते हैं?
ऑफ कोर्स मतलब मोदी जी ने बहुत अच्छे अच्छे डेवलपमेंट्स किए हैं as compare to Rahul Gandhi.
Sir क्या लगता है, क्या क्या इन्वेस्टर समिट को लेकर भी मैं आपसे समझूंगा, और दूसरी बात यह है कि नया क्या दिखाई देता है, क्या देश में कोई नई सरकार होगी या इसी सरकार पर आप लोग जाएंगे?
सर हम लोग तो इसी सरकार पे जाएंगे, because अब की बार 400 पार, ये तो पक्का ही है। और 400 से ऊपर भी निकल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि कुछ लोग केवल बोलते हैं और कुछ लोग कुछ करके दिखाते हैं। तो आज की युवा पीढ़ी उसी में बिलीव करती है जो करके दिखाएं। हम चाहते हैं कि हमारे पास खूब योजनाएं हैं, खूब आगे से आगे करने का महत्वाकांक्षी बच्चे हैं। तो ये बच्चे जो हैं आज कुछ करने के इच्छुक हैं वो, और इसीलिए वो इच्छुक हैं कि वो कुछ करना चाहते हैं, उनमें जज्बा पैदा किया गया है। बच्चे ऐसे ही होने चाहिए जिनमें जज्बा और वो कुछ करके दिखाएं। तो इसीलिए आज नए नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं, नए नए इन्वेस्टर्स आ रहे हैं, और इन्वेस्टर्स भी ये चाहते हैं कि उनका पैसा सही जगह इस्तेमाल हो।
नहीं, लेकिन कांग्रेस ये कहती है कि आरोप भी लगते हैं और खासकर राहुल गांधी मंच से कहते हैं या कांग्रेस के तमाम सारे लीडर कहते हैं ये तो एक दिखावा है, बाकी कुछ नहीं है।
सर आरोप से मतलब नहीं, हमको तो पिछले 14 साल में अगर हम देखें तो किसने कितना काम किया है वो हमें दिखता है।
और जो दिखता है उसी पे बच्चा, आज का यूथ जो है वो भरोसा करता है। पहले क्या हुआ क्या नहीं हुआ उससे यूथ को मतलब नहीं है, क्योंकि उनको दिख रहा है कि हमारा इंडिया आज कहाँ से कहाँ पहुंचा है।
आपको लग रहा है इंडिया बढ़ रहा है इसमें?
Yes, of course, as students हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि एजुकेशनल इंडस्ट्री में ज़्यादा बून आए। As we are from Avantika University and जैसे डॉक्टर मोहन यादव यहीं से हैं, तो मुझसे भी यही एक्सपेक्टेशंस करते हैं कि एजुकेशनल इंडस्ट्री उज्जैन से स्टार्ट हो और वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक बून आए।
और नई जो सरकार बनेगी, अब लोकसभा के चुनाव नजदीक आ रहे हैं, तो किसको देखेंगे आप देश का प्रधानमंत्री? किसी और के बारे में सोच भी नहीं रहे?
नहीं, as of now compare to all other PMs उन्होंने बहुत ज़्यादा ग्रोथ करी है, तो हम उनको ही देखते हैं।
उनको देखना चाहिए। आप लोग क्या क्या चल रहा है मन में, किसको देखना चाहेंगे?
सर मोदी मोदी सरकार।
क्या है मोदी में?
सर मोदी गवर्नमेंट जो है काफ़ी ज़्यादा मतलब स्टार्टअप्स को भी इनकरेज करती है, काफ़ी ज़्यादा सब्सिडीज़ जो है मिलती है स्टार्टअप्स को, तो उसके लिए हम मोदी गवर्नमेंट को ही सपोर्ट करेंगे।
जी। लेकिन जब हम बात होते हैं, जैसे देश में इस समय बात हो रही है, इंडिया गठबंधन भी बना है, एक तरफ एनडीए है, इंडिया गठबंधन एनडीए के बारे में कुछ जानते हैं आप लोग?
नहीं सर।
अच्छा, राहुल गांधी और मोदी की बात करें तो राहुल के बारे में क्या जानते
सर राहुल गांधी, सर जहाँ तक देखा जाए ग्रोथ की, तो ग्रोथ तो मोदी गवर्नमेंट से ही आई है अगर हम ग्रोथ की बात करें।
हैं?
और सर एजुकेशन पॉलिसी से लेके जो एंटरप्रेन्योर्स है, स्टार्टअप्स है, उनको भी काफ़ी ज़्यादा एनकरेज करा है, तो सर सरकार तो मोदी की आनी चाहिए।
लेकिन आपने देखा ही कहाँ अभी? आप लोग ने कांग्रेस को तो देखा नहीं, राहुल गांधी को देखा नहीं, तो फिर कैसे तुलना कर सकते हैं?
जिस तरीके की बातें हमें देखने को ही मिल जाती हैं जब राहुल गांधी बोलते हैं, उन चीज़ों से भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। मोदी के कहने से लगता है कि हाँ ये चीज़ें मुमकिन हैं और आगे जो भी फ्यूचर हमारा देश बढ़ने वाला है वो उसके लिए पूरी मेहनत कर रहे हैं और आज हमारे देश को एक अलग रूप दिया है उन्होंने हर क्षेत्र में। तो दिखता है कि मोदी है तो हर चीज़ मुमकिन होगी और जो वो कह रहे हैं वो उसे ज़रूर पूरा करेंगे।
इतना क्यों विश्वास है मोदी पर, बाकी नेताओं पर क्यों विश्वास नहीं होता?
क्योंकि मोदी ने हर चीज़ पॉसिबल कर दी है, इसलिए हम सबको उनके ऊपर ही बिलीव है।
क्या कर दिया?
उन्होंने हमारी हर चीज़ को, एजुकेशन को लेकर, बाद में राम मंदिर को लेकर और क्या बोलते हैं, महाकाल में महाकाल लोक बनाकर, महालोक बनाकर, ये सब कुछ।
अच्छा, ये जो चुनाव होगा ये धार्मिक आधार पर होगा या विकास के आधार पर होगा, क्या लगता है? क्योंकि राम मंदिर की स्थापना भी हुई है और तमाम तरह की बातें, सनातन की बातें भी चल रही, आपको क्या लगता है सनातन का तड़का भी होगा इसमें या सिर्फ विकास के नाम पर चुनाव?
विकास के नाम पर, क्योंकि विकास दिख रहा है जो हो रहा है अभी। जैसे उज्जैन में अभी मतलब नॉर्मली महाकाल मंदिर के द्वारा जाना जाता था, बट अभी जो GIS हुआ है, रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव, उसके थ्रू भी जाना जाएगा कि हाँ यहाँ पर फर्स्ट टाइम जो कॉन्क्लेव हुआ था रीजनल का, जो उज्जैन में ही हुआ था। तो इससे भी अपना उज्जैन मतलब हाईलाइट हो रहा है, मतलब पहले के कंपेयर में इस बार कुछ ज़्यादा ही हो रहा है।
आप लोग क्या सोच रहे हैं, क्या क्या परिवर्तन देख रहे हैं पहले और अब में? पहले तो आप लोग ने देखा नहीं होगा क्योंकि बीते 10 साल से तो यही सरकार है।
अभी अभी की तारीख में मोदी जी ने जितना जो करा है उज्जैन के लिए और पूरे पूरे इंडिया में, इतना अभी तक शायद किसी प्रधानमंत्री ने करा नहीं है। मतलब जितना अभी मोदी जी ने करा है, तो हमारा मत तो उनके लिए ही जाना है।
तो आप लोग पहली बार के वोटर हैं या दूसरी बार वोट करने जा रहे हैं?
First time.
First time. और फर्स्ट टाइम के लिए मोदी।
हाँ, मतलब क्योंकि दिखता है ना कि दिख रहा है कि उन्होंने कितना अच्छा किया है।
तो हिंदुत्व की बात होगी, सनातन की बात होगी, आप लोग कितना इत्तेफाक रखते हैं इस सबसे कि हिंदू सनातन पर बात?
सर, धर्म की तो कोई बात ही नहीं है, क्योंकि वो जो हमारा यूथ है वो हर धर्म को फॉलो भी करता है, हर धर्म को आगे लेके भी जाता है। ऐसा नहीं है कि कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई क्या है। हम सब चाहते हैं कि विकास हो तो सबका हो, क्योंकि विकसित भारत 2047 की तरफ हम आगे जा रहे हैं, जो कि हमारा आगे का भविष्य है। और सबका भविष्य मोदी जी के हाथ में नहीं है, हम सबके हाथों में। सब मंत्री जो एकजुट होकर काम कर रहे हैं, ये हमें सबको दिख रहा है।
आप क्या सोच रहे हैं, क्या हिंदुस्तान को किस तरह से देख रहे हैं आप, नए हिंदुस्तान को, क्या इसमें कुछ और जरूरत है?
सर देखिए, पहली बात तो जैसे उन मैडम ने कहा, अभी सर ने कहा कि हिंदुत्व पे नहीं जाएगा, पर हिंदुत्व पे ज़्यादा फोकस जा रहा है मोदी जी का, क्योंकि अभी राम मंदिर अभी हुआ और फिर उनका कहना था महाकाल लोक का, तो ज़्यादातर एक धर्म की तरफ ज़्यादा एक्टिविटीज़ जा रही है। पर मुझे ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान को सेक्युलरली आगे बढ़ना चाहिए।
ये ठीक कह रहे हैं?
ठीक है, एक धर्म पे फोकस नहीं कर सकते। और जैसे आपने कहा कि सनातन धर्म और विकास के बेसिस पे चूज करना, जैसे अभी कश्मीर में इतनी सारी कैंपसेस खोले हैं, स्कीम्स खोली है, तो एक वो भी फोकस कर रहे हैं कि कश्मीर भी बढ़े तो विकास के बेसिस पे भी वोट देंगे और सनातन धर्म पे, दोनों तरफ
मतलब ये माना जाए कि धारा 370 जिसका जिक्र चल रहा है वो भी इस चुनाव में काम करेगा?
कर सकता है। क्योंकि अभी आर्टिकल 370 मैंने मूवी देखी है, तो उसमें जो जो बताया है ऐसे बहुत जो सब कुछ है कि कैसे अटैक हुए थे, तो अभी उस रेड लाल चौक पे अभी इतने अटैक्स नहीं हो रहे हैं जितने, क्योंकि अभी मैं कश्मीर रिसेंटली होके भी आई थी, तो उसमें ऐसा दिखाया था कि मतलब कुछ भी नहीं, बिल्कुल से मतलब ज़्यादा सिक्योरिटी नहीं थी, ऐसे कोई डर भी नहीं था और सबके सारे लोग इतने फ्रेंडली,
कैसा लगा कश्मीर देखकर आपको?
बहुत फ्रेंडली लोग थे वहाँ पे और।
सर और आर्टिकल 360 का एक और एडवांटेज, 370 का एक और एडवांटेज हुआ है। जो पहले हॉर्टिकल्चर इंडस्ट्रीज वगैरह थी कश्मीर में, जो जिसका मतलब कम ने कश्मीर में ही वो डोमिनेट करती थी, उसको मतलब एक्सेस नहीं था कि बाहर जाके वो अपना अपना जो भी मतलब अपना बिजनेस है उसको बाहर जाके बढ़ावा दे।
जी।
बट आर्टिकल 370 रिमूव होने के बाद वो सारी इंडस्ट्रीज अब ग्लोबली कॉम्पीट कर सकती है, तो उनको एक एडवांटेज मिला है कि अब से वो अपनी एक स्टेट स्पेसिफिक नहीं रही, अब वो पूरे कंट्री में, पूरे वर्ल्ड में ग्लोबली कॉम्पीट कर सकती है।
आप मानते 370 को लेकर ठीक हुआ है?
हाँ सर, बिल्कुल मानता है। हाँ, जो हुआ है सही हुआ है। अगर कोई चीज़ आपको बढ़ावा दे रही है, कोई स्किल्स देश के बाहर जा रही है, तो वो अच्छी बात है, अच्छी बात।
अच्छी बात। क्या सोचते आप लोग, क्या क्या सोच रहे हैं, क्या कुछ बदला है हिंदुस्तान में?
जी, बहुत कुछ बदला है।
क्या बदला बता दीजिए।
जी, पहले देखा जाए तो इतना एजुकेशन पे ही फोकस नहीं रहता था। अब एजुकेशन के साथ साथ इन्वेस्टमेंट भी सब जगह करी जा रही है, जिससे कि विकास की ओर बहुत ज़्यादा जा रहा है मोदी गवर्नमेंट का।
ये इस बार सबसे ज्यादा युवा वोट करने वाला, युवा और महिला, आप दोनों हैं, आप लोग युवा भी है और महिला भी है, क्या क्या लग रहा है किसको वोट करेंगे?
Sir of course Modi.
Modi.
Sir जो ग्रोथ
लेकिन एक ऐसा युवा राहुल गांधी टी शर्ट पहनता है हजारों, है?
टी शर्ट पहनने से क्या होता है? <laughs> टी शर्ट पहनने से क्या होता है? ग्रोथ होनी चाहिए ना, डेवलपमेंट होगा, उसी को वोट करेगा इंसान।
तो उन पर विश्वास नहीं है क्या?
नो
क्यों?
सर, जहाँ ग्रोथ दिखेगी उसी को वोट करेगा ना इंसान।
ग्रोथ की नहीं आपने, मौका ही नहीं दिया उनको, प्रधानमंत्री बनाए नहीं, तो कहां से ग्रोथ दिखेगी?
सर वो तो सभी को दिख रही है ग्रोथ कहाँ से हो रही है, कैसे हो रही है, तो फिर ऑब्वियस है कि मोदी को ही वोट देंगे।
ये तो आपके साथ जा रही है। हाँ? अच्छा,
सर जब उनके पास मौका था तब भी तो उन्होंने ऐसे कोई बहुत ऐसे काम नहीं करे जिसमें हमें डेवलपमेंट दिखे, जिससे हम उनके ऊपर रिलाई करें कि नहीं ये हमारे लिए कुछ करेंगे।
हाँ,
राम मंदिर की भी बात करें तो अगर मोदी नहीं होते तो शायद राम मंदिर कभी नहीं बनता।
मोदी नहीं होते तो क्या राम मंदिर नहीं बनता?
जी सर, नहीं बनता,
क्यों? वो तो कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय लिया है।
पर निर्णय उन लोगों ने दिलवाया है। सारे गवाह, सारी चीजें उन्होंने आगे आकर दिए, वरना मतलब राम मंदिर एक इतनी बड़ी चीज है कि पूरे एमपी में, उधर इंडिया में कुछ भी हो सकता था सर। जैसे कि अगर वो लोग नहीं होते तो मतलब भगदड़ मच जाती किसी भी चीज को लेके, क्योंकि राम मंदिर एक बहुत बड़ी चीज है और बहुत टाइम से चलती आ रही थी कि इस चीज पर
तो होना चाहिए था कि नहीं? राम मंदिर बनना चाहिए था कि नहीं?
सर बिल्कुल बनना चाहिए था।
इतने वर्षों में क्यों नहीं बना?
इतना प्रोग्रेस हो रही है, सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर ही अभी आया है तो अभी होगा सब कुछ। और बात यह है कि लोगों को अवेयरनेस होनी ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको कुछ भी अवेयरनेस नहीं है। और।
अच्छा, पहले की अपेक्षा अवेयरनेस यानी जागरूकता कुछ ज्यादा हुई है?
जी सर, पहले से तो बहुत ही ज़्यादा हुआ है। जैसे कि हम लोग को पहले हमारे पास ऑनलाइन और डिजिटल फॉर्म नहीं होते थे, अब हमको कोई भी जानकारी चाहिए होती है और किसी सरकार से रिलेटेड जानकारी होती है वो हम लोग को ऑनलाइन उपलब्ध करवा दी जाती है, जिससे हम लोग का अवेयरनेस तो बढ़ता ही है।
तो ऐसा तो नहीं हो रहा कि डिजिटल सब कुछ हो रहा है और जमीन गायब?
नहीं सर, डिजिटल मतलब ये थोड़ा ना हो रहा है कि ज़मीन गायब है, ज़मीनी ही स्तर पे काम हो रहा है, वही चीज़ तो डिजिटली दिखा रहे हैं हम लोगों को, तो उससे तो वो प्रभाव पड़ रहा है हम लोग।
हाँ, तो फिर किसको इस बार सरकार बनाएंगे, मोदी की राहुल की?
सर मेरे हिसाब से तो मोदी जी का बनना चाहिए।
क्यों बनना चाहिए?
सर कई चीज़ें हैं, जैसे कि अगर हम लोग देश को भी देखें, उन्नति कई तरीके से होती है। मैंने जहाँ तक पढ़ा है, इससे पहले जो सरकार थी वो ज़्यादातर खर्चे करती थी रिवेन्यू एक्सपेंडिचर पे, मतलब कि डे टू डे जो अर्निंग होती थी। पर ये सरकार जो है कैपिटल एक्सपेंडिचर पे खर्चे कर रही है, जो कि हम लोग के फ्यूचर में बहुत हम लोग के बेनिफिट करेगा। एग्जाम्पल जैसे कि हम लोग के रोड के देख रहे हैं, नितिन गडकरी जी बहुत कर रहे हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत हो रहा है, और ये आप देख रहे हैं जैसे कि ये भी अभी समिट हुआ है, तो इससे प्रभाव तो जरूर पड़ेगा।
आपको लग रहा है कि कुछ पहले के वर्षों में जैसे नितिन गडकरी की बात करते हैं या तमाम तरह की चीजें, कुछ चीजें हुई है हिंदुस्तान में?
वही सर, नितिन गडकरी अभी कल शायद मध्य प्रदेश में भी आए थे, वो मध्य प्रदेश की सरकार के साथ ये मोहन यादव जी के साथ भी उनका हुआ और उन्होंने मनमोहन यादव जी ने कहा भी कल कि उनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिला है।
क्या करोगे फिर, क्या क्या डेवलपमेंट कितना दिखा है, कहाँ कहाँ डेवलपमेंट हुआ?
हर जगह डेवलपमेंट हुआ है, उस हिसाब से तो मोदी जी एक तरफा जीत रहे हैं इस बार। मतलब युवा तो है ही सही, युवा तो दे ही रहे हैं। उसके अलावा जैसे जो हमारे पेरेंट्स हैं, जितने भी लोग हैं, वो लोगों का भी यही मानना है कि मोदी जी ने जितना डेवलपमेंट किया उतना तो किसी ने भी नहीं किया है। तो फिर
तो क्या पेरेंट्स जो आपसे बात कर रहे हैं, तो पेरेंट्स एक भूमिका निभा रहे हैं इसमें मोदी को लेकर,
उनका भी तो मत जाता ही है, तो उनकी भी भूमिका है कहीं ना कहीं।
तो आप उनके पेरेंट्स के साथ जाएंगे या अपने मन से मोदी के साथ जाएंगे?
हम तो हमारे मन के साथ ही मोदी के साथ जाएंगे।
आपके मन में मोदी है?
हाँ <clears throat> मैंने तो सबको बताया कश्मीर वश्मीर का। और वैसे भी कोई कुछ बोले, राहुल गांधी ने बोला था ना कि आलू से हम सोना बना देंगे, तो ऐसे को तो कोई भी वोट नहीं देगा अगर मेरे उसमें तो।
50 साल से तो
सेम मतलब <laughs> हाँ, मतलब ऐसा तो कोई नहीं कर सकता है आलू से।
जो इम्पॉसिबल है वो तो कोई भी नहीं कर सकता, ऐसा कोई बोलेगा तो कोई वो करेगा ही नहीं।
तो अभी तो ऐसा कहा जाता है कि सोशल मीडिया पर भारतीय जनता पार्टी और लोगों ने इस तरह के मुद्दे बना दिए कि आलू से सोना बना लो, राहुल की छवि खराब की गई। आप ऐसा मानते हैं वास्तव में ऐसा है?
पिछले 50 सालों में सरकार थी कांग्रेस की, उतना डेवलपमेंट वो नहीं कर पाया जितना कि मोदी सरकार ने आ रहे ये 10 साल में कर दिया। और ऐसा विश्वास है कि आने वाले और जितने भी जो आने वाले साल हैं उसमें मोदी जी अच्छा डेवलपमेंट करने वाले हैं।
लेकिन ये आरोप ये लगता है कि छवि खराब करने की कोशिश की गई भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, लोग नेताओं की तरफ से, ऐसे है नहीं राहुल गांधी।
सर, जैसे कि हमारे पेरेंट्स हमको बताते हैं कि पहले मतलब इन 10 सालों में जितना डेवलपमेंट हुआ है उतना पहले तो नहीं हुआ था। अब हमने इतना नहीं देखा, लेकिन हमारे पेरेंट्स ने, हमारे दादा दादी ने तो देखा है। और सर, मोदी गवर्नमेंट ना ही सिर्फ नेशनल बल्कि इंटरनेशनल रिलेशंस भी बहुत अच्छे से मतलब मेंटेन कर रही है, तो वो भी I think हमारे देश के लिए बहुत ज़रूरी है।
इंटरनेशनल रिलेशनशिप की बात हो रही है, भारत की विदेश नीति, इसको लेकर बात हो रही। आपको लगता है कि भारत की छवि पहले की अपेक्षा हिंदुस्तान के बाहर सुधरी है?
हाँ, बहुत ज़्यादा सुधरी है, बहुत ज़्यादा सुधरी है।
तो पहले क्या था?
पहले हमारे कोई टर्म्स ही नहीं अच्छे थे।
सर, टर्म्स के अलावा अगर हम देखें तो हमें एक ऐसा देश, विकसित देश तो माना ही नहीं जाता था, हमें डिपेंडेबल ही ज़्यादा समझा जाता था कि इन लोगों को तो डिपेंड होने की आदत है। लेकिन जो अब हमारे रिलेशन दूसरी कंट्रियों से है वो अब हमको एक विकसित देश के रूप में भी देखते हैं। इसके अलावा ऐसा भी देखते हैं कि ये लोग ऐसे नहीं हैं जिनके ऊपर हम पे डिपेंड हो, ये ऐसे हैं जिनके ऊपर हमें अब डिपेंड होना पड़ेगा। कोविड में भी हमने देखा कि हमारे यहाँ से जो वैक्सीन बने थे पूरे विदेश में सप्लाई हुए हैं।
बड़ी महत्वपूर्ण आप बात कर रही है, यानी इस बार के लोकसभा चुनाव में वो कोविड को भी याद किया जाएगा, विकसित राष्ट्र की बात भी होगी। ये युवा समझ रहे हैं?
हाँ, समझ रहे बिल्कुल। और सिर्फ यही बात नहीं है, अगर देखा जाए तो और भी मतलब जैसे बाजार में तेजी इन 10 सालों में आई है, जैसे 180-200% के आसपास जो एक रैली मिली है, वो भी बहुत कहीं एक आप FIIs की बात करते कि FIIs यहाँ पे आए हैं, तो FIIs हम ये भी नहीं भूलना चाहेंगे कि FIIs को लाने का काम किसने करा। जो आप 2004 से 14 तक की जो मनमोहन सिंह की सरकार देखते थे, वो एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका उसने निभाई कि आपके FIIs को यहाँ पे एंट्री दिलवाई गई है, और उस वजह से जो आपकी तेजी बढ़ी है उसका लाभ अब जाके जो मिल रहा है मोदी सरकार को, एक वो पॉजिटिविटी वहां दे रहे हैं।
तो ये माने कि मनमोहन के जो प्रयास थे वो काम आने वाले या मोदी के प्रयास काम आएंगे?
बात क्या है कि कुछ भी चीज आप अगर स्टार्ट करते हो ना, आपको रिजल्ट देखने में टाइम लगता है। वो चीज जो 2004 से स्टार्ट हुई है वो अब जाके 24 में अपने को दिखाई दे रही है, तो उसका फायदा यहाँ पे भी ये लोग उठा रहे हैं।
तो अब आने वाले वर्षों में क्या कुछ और उम्मीदें हैं कि अब जो करेंगे वो आने वाले वर्ष?
बात यह है कि एक स्टेबल गवर्नमेंट होनी चाहिए। आप गवर्नमेंट अगर बार बार बदलेगी तो आपके इन्वेस्टर्स और इनका भरोसा भी हिलेगा।
स्टेबल गवर्नमेंट कौन दे सकता है, कांग्रेस या बीजेपी?
बीजेपी।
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 कांग्रेस क्यों नहीं दे सकती?
कांग्रेस में अब बचा ही कौन है? कांग्रेस में अब बचा ही कौन है जहां स्टेबल गवर्नमेंट ठहर जाएगी?
सब दल बदल रहे हैं, मतलब कांग्रेस
कार्यकर्ता हैं वो खुद भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं, वे खुद अपना भरोसा है वो भारतीय जनता पार्टी को दिखा रहे हैं।
अच्छा, ये जो दल बदल की राजनीति होती है आजकल, कांग्रेस के लोग आए, भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली, ये मौका परिस्थिति की राजनीति है या ऐसा लगता है कि बीजेपी के साथ आ जाना चाहिए? आपको क्या लगता है?
मौका भी देखते हैं, ढूंढते हैं कि ये लोग वो हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं तो खुद भी बढ़ जाते हैं, ऐसा नहीं है। बट अगर काम दिख रहा है, कुछ करा है सरकार ने करा है, तभी कोई लोग, ऐसा तो नहीं है कि कहीं भी बस भेड़ चाल में चलेगा, उसको भी दिमाग है खुद का दिया है, तो वो खुद आके अपना सोचेगा कि हम नहीं चल रहे, अपना देश बढ़ रहा है आगे, तो अपन इनके साथ जुड़ सकते हैं। अच्छा जुड़ेंगे तो अच्छा ही होगा ना।
देश बढ़ने के कारण लोग जुड़ रहे हैं या मौका परस्ती होता है कि चलिए जहां दम वहां हम हो जाएं?
तो देखिए, ग्रोथ सबको दिखती है, कोई भी इंसान आज के टाइम पे बेवकूफ नहीं है, उनको ग्रोथ दिख रही है और जिसके साथ ग्रोथ मिल रही है आदमी उसी के साथ जुड़ना चाहता है, अगर वो कुछ करना चाहता है तो। अगर उसको कुछ नहीं करना है तो आज वो बीजेपी के साथ है तो कल वो कांग्रेस के साथ भी चला जाएगा।
ऐसे में तो विपक्ष खत्म हो जाएगा।
हाँ, विपक्ष तो खत्म करना ही है।
क्यों करना है?
क्योंकि बीजेपी है हमारे लिए तो केवल, और एनडीए बीजेपी
विपक्ष नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए।
विपक्ष होना चाहिए, होना ही चाहिए, विपक्ष तो होना ही चाहिए। अगर विपक्ष नहीं रहेगा तो एक तरफा तानाशाही आ जाएगी, उस डिक्टेटरशिप आ जाएगी उस बीच के अंदर, फिर वो जो मनमाने फैसले ले सकते हैं, तो उनके विरोध में भी तो बोलने वाला कुछ होना चाहिए। तो इसलिए विपक्ष का होना जरूरी है। थोड़ा स्ट्रॉन्ग विपक्ष हो, हम भी चाहते हैं कि थोड़ा स्ट्रॉन्ग देखने के लिए थोड़ी कंपटीशन देखने को मिले। अभी तो एक तरफा जैसे मोदी जी का ही छवि देखने को मिलती है।
तो क्यों कमजोर हो रहा है विपक्ष, क्यों कमजोर हो रहा है?
सर, सीट्स कम मिल रही है और उसके अलावा जितने भी स्टेट्स में अभी चुनाव हुए हैं भाजपा की पकड़ ज्यादा है, तो इस कारण विपक्ष कमजोर होते जा रहा है।
भाजपा की पकड़ क्यों दिख?
सर, अब लहर ही ऐसी चली है <clears throat> जिस तरीके के काम कर रही है भाजपा, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आम जनता का उस चीजों को लेके उस मेंटल लेवल पे अभी है नहीं कि वो जज कर सके सारे के सारे। तो एक जहां धारा का प्रभाव होता है उस तरीके से बहते जा रहे लोग, लेकिन डीप में कोई नहीं सोच रहा कि अगर विपक्ष कमजोर हो जाएगा तो जो सत्ता कर रही है वो पार्टी उस पर कोई दबाव बनाने वाला
जिम्मेदार कौन, जिम्मेदार कौन है, जिम्मेदार कौन?
सर जिम्मेदार किसी एक को तो ठहराया नहीं जा सकता।
पार्टी ये खुद विपक्ष ही है, जो खुद की राजनीति, जो उनको जनरल मुद्दे है वो शायद वो ठीक तरीके से नहीं उठा पा रहे, और साथ में जो एकजुटता का संदेश है वो नहीं दिया जा रहा है। वंशवाद की राजनीति जो शुरू से चलती आ रही थी वो अभी तक लेके आए है। उस
अंतिम सवाल मेरा सबसे, किसके साथ जाएंगे, कांग्रेस या बीजेपी?
बीजेपी।
बीजेपी।
मोदी। क्यों? जो दिखता है वो होता है।
जो दिखता है वो बिकता है।
सीधी।
बाकी भी तो आप दिख नहीं रहे क्या?
कोई नहीं,
फिलहाल तो मोदी।
मोदी।
भारतीय जनता पार्टी।
सर मेरा मानना ये है कि पार्टी को देखकर वोट नहीं देना चाहिए, इंसान को देखकर वोट देना चाहिए। तो हम मोदी जी को देखकर वोट देंगे।
इंसान को देखकर, मतलब पार्टी से बड़े हो गए मोदी।
जी सर।
मोदी सर। सर इंसान को देख के वोट देंगे और मैं फिलहाल तो भाजपा के समर्थन में हूँ नहीं।
मोदी जी।
काम को देखकर वोट देना चाहिए और इस बार काम अच्छा काफी करा है उनने, तो भारतीय जनता पार्टी।
तो धारा 370 की बात भी हो रही है, राम मंदिर की बात भी है, लेकिन आज का युवा डिजिटल भी जानता है, जमीनी हकीकत भी जानता है, और जब बात करते हैं तो हम अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ते, राहुल गांधी की बात करने में भी, राहुल मोदी की तुलना करने में भी, क्योंकि हम इसलिए करते हैं कि बच्चे जो आगामी दिनों में कई ऐसे हैं जो पहली बार वोट करने जा रहे हैं, कुछ ऐसे जो पहले वोट कर चुके हैं, लेकिन सब समझते हैं कि हमें करना क्या है। हम तो यही कहेंगे कि लोकतंत्र में सबसे बड़ा अधिकार आप सबके पास वोट डालने का होता है। वोट डालने जरूर जाइए, जिसको डालना है उसको डालिए, पर बात जो हो रही है आप समझ रहे होंगे कि मिजाज क्या है और जायका क्या है। चुनावी जायके में इतना ही। मुझे और आशीष को दीजिए इजाजत। बने रहिए बंसल न्यूज़ पर। नमस्कार।